आपने ब्राउन टी, ब्लैक टी और ग्रीन टी तो पी होगी, पर क्या ब्लू टी भी आपने पी है कभी? नीली चाय। तो ये नीली चाय हम कैसे बनाते हैं, तो अपराजिता के फूलों से मैं बताऊंगा आज आपको कि कैसे नीली चाय व mocktail जो बिना अल्कोहल वाला ठंडा पेय है कैसे बनाया जाता है, वो आपको बताऊंगा। पहले आप पौधे की पहचान कर लीजिए। ये जो है बेल है, इसकी जो फलियाँ हैं वो ये बिल्कुल मटर की तरह होती हैं और उसमें एक पंखड़ी के अंदर आप देखेंगे ये पत्ती के अंदर तो सात आपको छोटी-छोटी पत्तियां जुड़ी हुई दिखाई पड़ती हैं। ये इसकी पहचान है। बहुत से वीडियो आपको YouTube पर मिल जाएंगे, पर कोई भी ढंग से ये नहीं बताता कि इसको कितनी मात्रा में पिएं और अधिक पीने से क्या नुकसान हो सकते हैं। पहले यही पहचान करें कि इसके फूल योनि के आकार के होते हैं, इसलिए वैज्ञानिकों ने इसका नाम Clitorea ternatea रखा है, क्योंकि जो स्त्रियों की जो योनि होती है उसके आकार का शेप का ये ये फूल है, इसलिए इसका नाम बड़ा विचित्र रखा वैज्ञानिकों ने। जबकि हम लोग हिंदू संस्कृति के हिसाब से ये अपराजिता देवी के ऊपर, शिव जी के ऊपर, विष्णु जी के ऊपर ये चढ़ाया जाता है फूल। पाँच छः फूलों को धोकर एक कप पानी में चार पाँच मिनट के लिए उबालें। पानी सुंदर नीला हो जाए तो छानकर गुनगुना करके पिएं। ऐसे करके नीली चाय आप बना सकते हैं। इसकी फली देखिए, इसके अंदर कितने नौ बीज हैं गिने गिनाए, ये इसकी पहचान है। नौ बीज गिन के आप देख लीजिए तो ये फली की पहचान है। और फूल जो है एंथोसाइनिन नाम का नीला पिगमेंट होता है, जिसलिए ये नीला होता है। उसमें बहुत अधिक एंटीऑक्सीडेंट हैं या पोषक तत्व है जो खराब मुक्त कणों को, जो हमारी कोशिकाएं हैं 37 ट्रिलियन, सैंतीस ट्रिलियन जो कोशिकाएं हैं उनको डैमेज करते हैं, उनको यह फ्री रेडिकल्स को यह मार देता है। इसलिए हम जल्दी बुढ़ापा आने से बचे रहेंगे। यह हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। यह हल्का सा लैक्सेटिव है, इसलिए कब्ज़ रोकता है। एक बार में एक कप ही लें, ज़्यादा लेंगे तो दस हो जाएंगे। ये ब्लड शुगर लेवल को संतुलित करता है, शरीर के वजन को घटाता है। नीला रंग इसका पेशाब में आने की वजह से क्या होगा कि पेशाब पहले से ही पीले रंग की है और नीला पीला मिलकर हरे रंग की पेशाब आ, आ सकती है, इसलिए डरने की बात नहीं है। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ज़्यादा मात्रा में नहीं पिएं। तो पहले देखिए, यहाँ मैंने एक कप पानी ले लिया इसको और पैन में रख लिया और ये छः छः फूल, बस छः ही फूल काफ़ी हैं, डाल दिए इसके अंदर और इसको धीरे धीरे हल्की आंच के ऊपर होने दिए। तो क्या होगा कि पूरा पानी आपका नीला हो जाएगा। इस तरह से नीली चाय बन जाती है। इसको थोड़ा ठंडा होने दीजिए और सिप करके धीरे धीरे करके पीजिए। सुबह के टाइम पियेंगे तो बहुत अच्छा है, सारे टॉक्सिन हमारे शरीर के निकल जाते हैं। रोज़ दिन में एक बार एक कप ही पिएं। गर्भवती महिलाओं को ये नहीं पीना है। ग्रीन टी से ज़्यादा अच्छी ब्लू टी है, क्योंकि इसमें पॉलीफिनॉल्स होते हैं जो टाइप वन डायबिटीज़ को भी ठीक करते हैं, कंट्रोल करते हैं। ग्रीन टी से भी ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट हैं ब्लू टी में। सूखे फूल भी बाज़ार में मिल जाते हैं। अगर खाली पेट या या सुबह पिएंगे तो यह ब्लू टी आपके शरीर से सभी टॉक्सिन्स निकाल देगी, लिवर में से, किडनी में से, और आंतों को एकदम साफ़ कर देती है। इसलिए सुबह सुबह अगर पिएँ एक कप बस बहुत है। इससे क्या है कि सारी आपकी जो गंदगी है शरीर के अंदर वो बिल्कुल निकल जाती निकल जाएगी। आयुर्वेदा के हिसाब से इसके बहुत सारे फ़ायदे गिनाए गए हैं और आपको अच्छी नींद आएगी अगर रात को पिएंगे तो। बीपी को ठीक करती है, संतुलित करती है और एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी डायबिटिक है और कोलेस्ट्रॉल को भी घटाती है। तो इसके बड़े सारे फ़ायदे हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको दस ही फ़ायदे बता पाया, हालांकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब आप देखिए कितनी सुंदर लग रही है ये ग्रीन टी बन गई आपकी। और इसके क्या करें, हल थोड़ा सा नींबू इसके अंदर हमने निचोड़ दिया। जैसे ही नींबू निचोड़ेंगे, आधा ही नींबू बहुत है, तो देखिए नीचे से बॉटम में कलर चेंज होना शुरू हो गया। नीचे से ये हो गया गुलाबी गुलाबी और बैंगनी हो गया और ऊपर का नीला रंग धीरे धीरे करके ये बदलता जा रहा है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट है, जैसे मैंने बताया आपको बहुत अधिक मात्रा में। ऊपर से आपने नींबू मिला दिया तो क्या हो गया, ये और ज़्यादा इसके गुण बढ़ गए। तो नींबू भी एंटीऑक्सीडेंट भरपूर है और ये ब्लू टी भी एंटीऑक्सीडेंट भरपूर है, तो इसलिए हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये ठीक रखती है। देखा लिखा ना, it enhances our immunity, तीसरा पॉइंट। चौथा पॉइंट है ये लैक्सेटिव है, सो प्रिवेंट्स कॉन्स्टिपेशन। तो क्या होगा कि कॉन्स्टिपेशन से हमको रोकती है। अगर बहुत अधिक मात्रा में ले लेंगे तो डायरिया हो जाएगा। फिर क्या करें, एक नींबू काट के इसके किनारे पर लगा दीजिए, तो ऐसे करके ये mocktail बन गई आपकी। तो पहले हमने बताया था ग्रीन टी और अब हो गई ये mocktail. तो mocktail होता है जिसमें अल्कोहल नहीं मिलाया जाता, इस तरह का ड्रिंक बन जाता है। अब आपको धीरे धीरे करके इसको पीजिए। बड़े सारे इसके फ़ायदे हैं जैसे मैंने आपको बताया। इस तरह ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे चैनल को subscribe करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।